So hey buddy welcome back again and अभी जो स्क्रीन पे आप वीडियो देख रहे हो, इस टाइप का वीडियो आपने देखा होगा कि बहुत लोग अभी ब्लॉग में यूज करते हैं अपना, या फिर मतलब इस टाइप का आपने कर्व स्क्रीन वाला देखा ही होगा वीडियो, ठीक है। सो आप भी देख सकते हो कि मैंने अपने ब्लॉग में इस टाइप का यूज किया है। मेरा ब्लॉग चैनल जो है सो ये है, आपको स्क्रीन पर शो कर रहा होगा, आप जाके देख सकते हो कि मैं अपने ब्लॉग वाले चैनल पर बहुत ही क्रिएटिव Video editing डालते रहता हूँ, ठीक है, क्रिएटिव ब्लॉग बना के डालते रहता हूँ, तो आप वहाँ भी मुझे फॉलो कर सकते हो। तो आज के वीडियो में यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि इस टाइप का कर्व स्क्रीन को हम कैसे बना सकते हैं अपने फ़ोन से, सिर्फ kinemaster की मदद से, ठीक है। सो यहाँ से चलेंगे हम अपने स्क्रीन के ऊपर। ओके, तो स्क्रीन पे आपको आ जाना है। आपको सबसे पहले दो एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, kinemaster और पिक्सल लैब। अगर आप एडिटिंग करते हो अपने फ़ोन में तो आपके पास ये एप्लीकेशन ज़रूर होगा, ठीक है। तो kinemaster तो ज़रूर होगा, लेकिन सबसे पहले हम पिक्सल लैब को ऑन कर लेंगे और उसके ऑन हो जाने के बाद आपको यहाँ पे साइड में थ्री डॉट दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चले जाना है, इमेज साइज आपको मिल जाएगा, यहाँ पे जाओगे तो कस्टम यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको यूट्यूब थंबनेल लगा लेना है, जैसा कि मैंने अभी स्क्रीन पर आपको दिखाया है, मैं उसका डेमो दिखाने वाला हूँ, मतलब जो डेमो दिखाया है उसका एडिटिंग दिखाने वाला हूँ। सो यहाँ से इसे ओके कर लेते हैं, टेक्स्ट को हटा लेते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाना है बीच में और आपको सेव का ऑप्शन मिल जाता है, सेव पे आप चले जाओगे, यहाँ पे आप एक स्क्वायर को ले आओगे, ठीक है, और इस टाइप से पूरे स्क्रीन पे इसे एडजस्ट कर दोगे और इसका जो कलर है आप इसे ब्लैक कर दोगे, ठीक है। सो आपको नीचे में कलर का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ से जाओगे इसे स्लाइड करोगे तो इसे ब्लैक कर देना है, टिक कर देना है और जस्ट इसके ऊपर आप देखना लेयर का ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो लेयर पे जाके इसे लॉक कर देंगे हम, ठीक है। उसके बाद आपको फिर से बैक चले जाना है और यहाँ पे फिर से एक शेप को ले आना है, ठीक है। और शेप को यहाँ पे कॉर्नर पे सेट जैसे मैं कर रहा हूँ उस टाइप से सारे कॉर्नर से मैच करवा देना है, जितना आप चाहो गैप, मतलब जितना कर्व चाहो उतना आप कर सकते हो। उसके बाद आपको देखना है कि आपको यहाँ पे रेडियस का साइन मिल जाता है, ठीक है। सो रेडियस के ऑप्शन पे चले जाएंगे और इसे आपको जितना भी कर्व रखना है, जैसे मैं इतना कर लेता हूँ, ठीक है, इतना सही है वीडियो के लिए, उतना हम कर लेंगे और इसे यहाँ से टिक कर देते हैं। टिक कर देने के बाद आप थोड़ा सा इसके ऊपर रहना और आगे जाओगे तो आपको यहाँ पे रिलेटिव पोजीशन का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर जाके इसे बीच में एडजस्ट कर लेना है अच्छे से और यहाँ से इसे टिक कर देना है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद फिर से लेयर के ऊपर हम चले जाएंगे और यहाँ पे आपको मर्ज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। सो दोनों फोटो को यहाँ पे मर्ज कर देना है। सो यहाँ पे आप नीचे में देखना कि मर्ज का ऑप्शन मिल जाएगा, ये दोनों को हम टिक कर लेंगे और बीच वाले ऑप्शन को हम यहाँ मर्ज कर देंगे, तो इसे कंफर्म कर देंगे, ओके करके इसे मर्ज कर देंगे, ठीक है। सो यहाँ से थोड़ा सा बैक चले आएंगे और यहाँ पे आपको इरेजर कलर इस टाइप का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। सो इसे यहाँ पे इनेबल करोगे तो यहाँ पे वाइट वाला पार्ट ऑटोमेटिक हट जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे इसका रेडियस को हम हाई कर लेते हैं और रेडियस को हाई कर लेने के बाद फिर से यहाँ पे लेयर पे चले जाएंगे और इसे लॉक कर लेंगे। उसके बाद आप देख सकते हो कि एक पीएनजी टाइप का बन चुका है। सो आपको यहाँ पे चले जाना है, यहाँ पे सेकंड लास्ट ऑप्शन पे, और यहाँ पे आपको इसे ट्रांसपेरेंट करके ऊपर चले जाना है, सेव इमेज कर लेना है और ये कस्टम जो रहेगा इसे अल्ट्रा में करके आप इसे सेव टू गैलरी कर लोगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से हम चलेंगे अपने काइन।
ओके, तो यहाँ पे आपको Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। आपको गूगल पे मिल जाएगा Kinemaster, या आप प्ले स्टोर से इसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलता है। इसका क्रिएट न्यू पे ऊपर आप क्लिक करोगे, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है आपको सिक्सटीन इस टू नाइन का रेशियो को सेलेक्ट करके। उसके बाद आपको यहाँ पे वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी वीडियो को आपको कर्व शेप देना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं एक वीडियो को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और मेरा यहाँ पे रेशियो सिक्सटीन इस टू नाइन का है। आप सेम कर सकते हो, वरना फिर आपको फिर से पिक्स लैब में जाके दूसरा रेशियो इसी टाइप से एडिट करना होगा, ठीक है। सो मैं यहाँ पे ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ वीडियो को, ठीक है। अब अभी आप देख सकते हो इसका जो एज है आपको दिख रहा है कॉर्नर, मतलब सो स्क्वायर टाइप दिख रहा होगा, पर इसे हमें कर्व बनाना है, राउंड बनाना है। सो यहाँ पे आपको लेयर का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको मीडिया को सेलेक्ट कर लेना है और पिक्सल लैब के ऊपर हम चले जाएंगे, ठीक है। पिक्सल लैब को जब ओपन अप कर लोगे तो आपको यहाँ पे सेम वही फोटो देखने को मिल जाएगा। इसे यहाँ पे आपको लेके आना है और यहाँ पे आपको बीच में मिल जाएगा ऑफ। ऑफ के बगल में फुल टू स्क्रीन है, इसे फुल टू स्क्रीन जब आप करोगे और इसे टिक कर दोगे तो देख सकते हो कि इसका जो एज है यहाँ पे ये कर्व हो चुका है, ठीक है। सो यहाँ से मैं एक मिनट इसे प्ले कर देता हूँ विदाउट म्यूजिक। सो आप देख सकते हो, तो इस अब बोल सकते हो आप कि यहाँ पे फीचर तो दिया हुआ है Kinemaster में। सो यहाँ पे आप एक मिनट में आपको दिखाता हूँ कि इस टाइप से अगर आप फ्रेम यूज करते हो तो फुल टू स्क्रीन ये नहीं आ पाता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे कर्व आपको नहीं मिलने वाला है। अगर कर्व मिलता भी है तो उसका जो कलर है ये ब्लैक में आपको नहीं मिलने वाला है, कुछ इस टाइप का दिखेगा, ठीक है। सो आप यहाँ से भी इसे यूज कर सकते हो। जैसे मैं इसे हटा देता हूँ यहाँ पे और इसे हम फुल टू स्क्रीन कर लेते हैं कुछ इस टाइप से, तो आप इस टाइप का भी यूज कर सकते हो। बट यहाँ पे हमें ब्लैक स्क्रीन चाहिए बैकग्राउंड में, ये चलते मैंने वो वाला स्टेप आपको बताया था, ठीक है। सो आप वैसे भी कर सकते हो। तो होप कि आपको वीडियो पसंद आ गया होगा। वीडियो को यहाँ से आप एक्सपोर्ट कर लेना, ठीक है। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।